अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Zayka India. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे फ़ायदों से भरपूर semal ki sabzi की आसान रेसिपी। ये सब्ज़ी टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होती है। सर्दियों के मौसम में मिलने वाली ये semal ki sabzi कमर दर्द और घुटनों के दर्द में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसे आयुर्वेद में औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसकी सब्ज़ी बहुत आसानी से आप अपने किचन में बना सकते हैं। हम semal ki sabzi को बनाएँगे आलू और हरी प्याज के साथ। ये हमने दो आलू और 100 ग्राम हरी प्याज ली है और ये 250 ग्राम सेमल लिए हैं। यूपी साइड में इन्हें सिमलौटी भी कहा जाता है। इन्हें अच्छे से वॉश करने के बाद पहले इस तरह से काट लेंगे। अब इनके अंदर जो ये पिंक कलर का फूल है उसे हम निकाल देंगे क्योंकि उसे हम यूज़ नहीं करेंगे। अब नीचे की साइड में से थोड़ा सा मोटा हिस्सा काट देंगे और ऊपर से बारीक हिस्सा भी थोड़ा सा काट देंगे। ये ज़्यादा सख्त होने की वजह से गलता नहीं है। बस इसी तरह से हम सभी सेमल को काट कर रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने आलू भी और हरी प्याज भी काट ली है और ये सभी सेमल भी काट कर रेडी कर लिए हैं। अब ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है, इसे मिक्सी में पीस कर पेस्ट बना लेंगे। और ये एक टमाटर और दो हरी मिर्चें, इन्हें भी पीस कर पेस्ट बना लेंगे और बाकी के मसाले हम आपको साथ साथ दिखाते जाएँगे। अब इस सब्जी को बनाने के लिए एक कढ़ाई में चार चम्मच सरसों का तेल डालकर गर्म करेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें कटे हुए आलू और सेमल डालकर दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से ये सब्ज़ी और भी ज़्यादा टेस्टी बनती है और फ्राई करने से दूसरा फ़ायदा यह है कि सब्ज़ी का कच्चापन दूर हो जाता है। अब साथ ही हम इसमें आधा चम्मच नमक भी डाल देंगे ताकि नमक सब्ज़ी के अंदर तक अच्छे से चला जाए। अब दो से तीन मिनट तक हमने मीडियम फ्लेम पर सब्ज़ी को फ्राई कर लिया है। अब हम इसे कढ़ाई में से निकाल कर एक प्लेट में रखेंगे। अब हम सब्ज़ी के लिए मसाला भूनेंगे। मसाला भूनने के लिए दो चम्मच तेल और डालेंगे और इसे अच्छे से गर्म करेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा और एक चौथाई चम्मच हींग। दस सेकंड तक हींग और ज़ीरे को फ्राई कर लेंगे। हींग और ज़ीरे का फ्लेवर ऑयल में आ गया है। अब हम इसमें प्याज का पेस्ट डाल देंगे। ये हमने एक प्याज को मिक्सी में पीस कर लिया है। अब इसे हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी प्याज के साथ एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे।
अब एक मिनट के बाद जो हरी प्याज हमने काट कर रखी थी वो डाल देंगे और हरी प्याज को भी दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को इस वक्त हमने मीडियम कर लिया है। हरी प्याज भी अच्छे से फ्राई हो गई है। अब डालेंगे एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट। इस पेस्ट को भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मसाला भूनने के लिए टमाटर वाले बाउल में थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को अच्छी तरह से चम्मच चलाते हुए भून लेंगे। अब दो मिनट के लिए ढककर मसालों को अच्छे से पकने देंगे। अब दो मिनट के बाद देखिए मसाला बहुत बढ़िया होकर भुन गया है। मसाले में से ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब हम इसमें मसाले का नमक डाल देंगे। सब्ज़ी का नमक हम डाल चुके हैं। तो ये हमने आधा चम्मच नमक और डाल दिया है। अब फ्लेम को कम कर देंगे और इसमें दो चम्मच फेंटा हुआ दही डालेंगे। अब इस दही को मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब दही का पानी खुश्क होने तक दही के साथ भी मसाले को ढककर दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। अब दो मिनट के बाद मसाले को चेक करेंगे। मसाला दही के साथ भी बहुत अच्छे से भुन गया है। मसाले को हम जितने अच्छे तरीके से भुनेंगे, ये सब्ज़ी उतनी ही ज़्यादा जायकेदार बनेगी। अब जब मसाला अच्छे से भुन गया है, तब हम इसमें फ्राई किए हुए सेमल और आलू डाल देंगे। और अब इन्हें चम्मच चलाकर अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे। मसाले के साथ सब्ज़ी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इन्हें गलने तक पकाना है। इसके लिए आधा गिलास पानी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर ढककर सात से आठ मिनट तक पकने देंगे। बीच में एक बार चम्मच चला देंगे।
आठ मिनट हो गए हैं सब्ज़ी को पकते हुए। सब्ज़ी को चेक कर लेंगे, एक बार चम्मच चलाएँगे। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है सब्ज़ी देखने में ही। अब ये सब्ज़ी बहुत अच्छे से पक गई है। बस अब लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला और हरा धनिया डालकर हमने इसे दो मिनट के लिए दम पर रखा था। अब ये हमारी गुणों से भरपूर सेम्बल आलू की मसालेदार सब्ज़ी बनकर रेडी है। ये सब्ज़ी चपाती, पूरी पराठे के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपने अभी तक इस सब्ज़ी को नहीं बनाया है तो आप इसी मेथड को फॉलो करके एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। अगर आप इस सब्ज़ी को नहीं खाते हैं तो खाना शुरू कर देंगे। इतनी लाजवाब सब्ज़ी बनकर ये तैयार होती है। हमें उम्मीद है फ्रेंड्स आपको हमारी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो हमेशा की तरह वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.